वीडियो देखने वाले सभी मित्रों को और मैं सब्सक्राइब हो नमस्कार मैं जो कोई भी वीडियो बनाता हूँ उस वीडियो का कुछ न कुछ मैसेज होता है अभी मैं आप लोगों को ये जो वीडियो दिखा रहा हूँ उसके पीछे गंभीर चिंतन बिशय है हम लोग बिश पर बिश लगाते जा रहे हैं लेकिन जो पहले से पड़े हुए बिश है उनका कितना देख़ाल कर पा रहा है ये हम सभी जानते हैं आप ही देखते होंगे बड़े बड़े 20, 25, 50 साल के जो पड़े हुए ब्रिच हैं उसको काटके और एक छोटा पौधा लगा देते हैं उससे जरूरी है कि हमें उन ब्रिचों को बचाएं जो पहले से लगे हुए इसके साथ साथ देखिए मैं प्रकृति सन्रचन के साथ साथ भी कुछ और भी बीडियो डालते रहता हूँ लेखिन इस बीडियो में देखिए आप जो ब्रिच मिट्टी कटाओ के कारण धहने के कबार पर पड़े हुए हैं ये पोखरा जो की आप देखिए इस बीडियो में ये ब्रिच इग्दम सूख के खड़े पड़े हैं और शाथ साथ में ये पोखरे जो की अनावशक जल दोहन के कारण पूरा सूखे पड़े हुए हम लोगों को ऐसे पोखरे के साथ साथ ब्रिचों को भी बचाने के जरूरत है और ब्रिचों को मिट्टी के साथ उसकी देखवाल भरपूर जरूरत है ये सिर्फ मिट्टी कटाव के कारण ये ब्रिच आज जमीन पे पड़ा हुआ है और शूख के अपनी मिलता वस्था में पड़ा हुआ है तो हमें प्रकृति सन्रच को बचाने के बहुत जरूरत है ब्रिच लगाने से भी जैदा इन पाध उन को बचाने की जरूरत है यदि ये वीडियो का मेशेज संदेश आप लोगों को समझ में आ गया है तो वीडियो को दूसरी लोगों तक सियर करें और वीडियो बनाने का मकसद को पूरा करिए वीडियो में जो आपने देखा है दूसरी लोगों को भी बताईए कि हमें ब्रिच है, सनरच्छड और मृता सनरच्छड कितना जरूर है चैनल को सबस्क्राइब करिए और वीडियो दूसरी लोगों तर सेर करिए नमस्कार, प्रणाम